दोस्तो समुंदर की दुनिया बाहर से देखने में बहुत ही खुब्सूरत लगती है लेकिन इसके अंदर कई ऐसे जीव होते हैं जिन में से तो कुछ काफी सांति सुभाप के होते हैं तो वहीं कुछ आजीव और काफी जादा खतनाक होते हैं तो चलिए आज हम आपको दुनिया के कुछ समुंदर में रहने वाले खतनाक और अजीव मचलियों के बारे में बताएंगे तो वीडियो को लाश्य तक जरूर देखना उस्ते पहले अगर आप लोग चैनले पर पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक कर लेना नमबर वन प राज पानी की एक खतनाक और जानलेवा मचलियों में से एक है जो अपने रेजर की तरह तरह तेज धार वाले त्रिकोंदाच के लिए मसूर है यह दक्षिन अमेरिकी नद्यों में रहती है पिराना हमेसा जुन्द में सिकार करती है यह अपने से बड़े मचली का या जीव पर हमला करना आम बात है इस पिराना की सार्ट चे अधिक परजात्या पाइंच जाती हैं यह 50 cm तक लंबी हो सकती है नम्मा टू ग्रेट वाइट सार्क को वाइट पाइटर भी कहा जाता है यह दुनिया भर में इतने परशित हैं कि इसे कोई परीचे की आब सकता नहीं क्य पर एक बार हमला करने के बाद दोवारा हमला करने के लिए साइध ही लोटता होगा इसका हमला इतना भायनक होता है कि जादा खुन बहने की वज़े से मौत भी हो सकती है नम्मर थ्री रेड लाइन फिस यह मचली बिच्चु जैसे ही दिखते हैं यह मचली अपने जहरीले की स्ताइन के लिए परसिद्ध हैं जो की इंसानों के लिए काफी दरदनाक होते हैं इस मचली के सरीड में जैब्रे के जैसे पैटन होते हैं जब इस मचली को परसान के जाता है यह उसे खतरा महसूस करती है तब यह अपना विस्चैला काच़दार पंक सेलाती है और हमला क सब्सक्राइब करते हैं इसकी बज़ा से इसे देख पाना काफी मुश्किल हो जाता है गलती से भी आप इसके ऊपर हाथ या पैर रख्त देते हैं तो यह आपको नुक्विले पंखों से आपको गायल कर सकती है इसका जहर इतना खतनाक होता है कि उससे इंसान की मुथ भी हो सकती है नमबर 5 स्टार गेजर सिस पिर्थवी परमजूद पराणियों की करोड़ों परजातियों में से एक स्टार गेजर सिस काफी खतनाक परजाती मानी जाती है मचलियों की परजाती समुदर में रहने वाले छोटे छोटे जीव देंसु को अपना सिकार बनाती है इन छोटे छोटे जीवों से ही स्टार गेजर परजाती का जीवन चलता है इन मचलियों की सब्से खास बात यहीं कि यह भोजन की तलास में समुदर की तलाटी में घात लगाए रहती है और शिकार देखते ही उस पर हमला कर देती है दोस्तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद लेतो पले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना सब तक चलिए गुदबाई एंटेक्ट थाइंक्यो